बस कहानी खत्म, कहानी खत्म, कहानी खत्म नहीं हुई है भाई। ये तो ड्रीम ट्रियो साइड करो, vinicius Mbappe Rodrigo side करो। जब मिडल की एक वहां से फ्रान गार्सिया छूटेगा, मिडल से जब छूटेंगे अपने दो बंदे, एक ऐसे दो बंदे जो नेचुरल गोल स्कोरर हैं, Bellingham and Valverde. Bellingham and Valverde जब बीच से जो उनकी पावर है, जो स्ट्रेंथ है, जो ड्रिबलिंग, जो लॉन्ग रेंज शूटिंग है, शॉट्स हैं, कार्लो एंसेलोटी, ये वो दो प्लेयर्स है भाई जो आपको इन फ्यूचर कम से कम डबल डिजिट्स में गोल्स निकाल के देने वाले हैं। ड्रीम अटैक साइड करो, Bellingham और इसको Valverde को पिक्चर में लाओ भाई। जब मिडल से जब ये निकलेंगे, सो भाई देखो यार, देखो नेक्स्ट एरा शुरू हो चुका है, कहीं ना कहीं बेंजेमा जा चुका है, मॉड्रिच या फिर क्रूज में से एक ही प्लेयर स्टार्ट करता हुआ आपको दिखेगा इस सीजन में। प्लेयर्स आएंगे, प्लेयर्स चले जाएंगे, कोच आएंगे, कोच चले जाएंगे, बट जो Real madrid का डीएनए है, जो Real madrid की जो मेंटालिटी है, वो वही रहेगी भाई, वो चीज़ वहीं पे रहेगी। और ये सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करती है हर एक Real madrid fan को, मुझे पर्सनली भाई, that's why I am a Real Madrid fan, इस मेंटालिटी का फैन भाई। नेक्स्ट एरा का पहला मैच, पहले ही मैच में comeback from 2-0 3-2। So after this match भाई कुछ चीज़ें पॉइंट आउट करने, कुछ प्लेयर्स पॉइंट आउट करने, Bellingham, Valverde, कुछ प्लेयर्स पॉइंट आउट करने फर्स्ट हाफ, फर्स्ट हाफ में, सेकंड हाफ में। अगेन टट्टी टट्टी ही बोलूंगा भाई, टट्टी defence just like last season, कुछ इंप्रूवमेंट नहीं दिखी फर्स्ट हाफ की अगर मैं बात करूं। और भाई नया सिस्टम जो कार्लो एंसेलोटी ने इंट्रोड्यूस किया है, डायमंड मिडफील्ड डिफेंस जो भी है भाई, कुछ चीजें पॉइंट आउट करने करते हैं after this match Real Madrid versus AC Milan. Before starting this video भाई दो काम I hope आप कर चुके होंगे, याद दिला दूं भाई, अगर नहीं किया, इफ अभी तक नहीं किया तो भाई जरूर कर देना, वीडियो को लाइक एंड चैनल को subscribe. Let's start this video. So बात तो स्टार्ट करना बनती है भाई, जिसपे हमने सबसे ज्यादा अभी तक पैसा खर्चा है, Bellingham. बात तो बात तो स्टार्ट करना बनती है एक ऐसे प्लेयर से जो भाई मेरे हिसाब से आउट ऑफ वर्ड्स, जितना भी वो खेला 50-60 minute out of words, exceptional, exceptional player भाई, exceptional player. The way he moves with the ball and without the ball भाई, एक चीज मैं कंफर्म कर रहा हूं, पहले ही मैच में, पहले ही मैच में जितना भी मैंने उसको अभी तक देखा है, हम Real Madrid fans, Real Madrid fans भाई साहब अच्छा खासा एंजॉय करने वाले हैं, हम बहुत ही अच्छा खासा एंजॉय करने वाले हैं। The way he move, जो इसकी ड्रिबलिंग है, पहले ही मैच में ड्रिबलिंग ऑन पॉइंट, पहले ही मैच में इसका link up play on point, पहले ही मैच में इसके लेट रन्स, इसके रन्स इनटू the box. भाई देखो जो उसके जो सबसे जो सबसे जो नेक्स्ट लेवल चीज दिखी, इसका लिंक अप प्ले बहुत ही ज्यादा क्रूशियल होने वाला है। Bellingham जैसा प्लेयर बहुत ही ज्यादा क्रूशियल होने वाला है ला लीगा में, because भाई जो ये बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है, ब्रेक करने वाला है low low blocks of La Liga. भाई इस बंदे ने जितना भी मिनट खेला, 50-60 मिनट, इसने दिखाया हर एक बंदे को। देखो इसने गोल्स नहीं दिए, इसने असिस्ट नहीं दिए। काफी लोगों को लग रहा होगा भाई, मतलब काफी जो हेटर्स भी होंगे Real madrid के बोल रहे होंगे भाई, मैंने क्योंकि ट्विटर पे बहुत कुछ देखा है भाई, इतना पैसा बर्बाद चला गया, कुछ नहीं किया, कुछ बस भागता ही। भाई इम्पैक्ट देखो भाई, भाई इस बंदे ने शो किया है, इस बंदे ने दिखाया है क्या, इस बंदे ने दिखाया है भाई ये बंदा कितना डिफरेंट है, कितना यूनिक है। और मैं ये ऑलरेडी पहले ही बोल चुका हूँ, कामाविंगा कुछ अलग ऑफर करता है, Bellingham कुछ अलग ऑफर करता है, Valverde कुछ अलग ऑफर करता है भाई। We don't have a player like Bellingham in a squad भाई। चारों के चारों प्लेयर, चारों के चारों नेक्स्ट मिडफील्डर्स हैं, कुछ अलग ऑफर करते हैं। बहुत प्यारा प्लेयर है भाई। और सबसे ज़्यादा जो चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा मतलब एक शॉकिंग लगी भाई, एक इंग्लैंड का प्लेयर, एक 19 साल का लड़का फ्रॉम इंग्लैंड किस तरह घुल मिल गया from our players, with our players on the pitch and off the pitch, on the field and off the field. भाई मतलब इतने जल्दी इतने प्यार से इस बंदे ने अडेप्ट किया, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग लगा। और खासकर एक प्लेयर फ्रॉम अपना इंग्लैंड, ठीक है भाई। ये हो गया Bellingham. हम बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाले हैं next in future, next in next era, अपना जो नेक्स्ट एरा होने वाला है Real madrid का। नेक्स्ट प्लेयर की बात करूँ भाई जो मुझे हाईलाइट करना है, Valverde, Valverde, जी हाँ Valverde भाई, अगेन Valverde, वो पुराना Valverde बिफोर वर्ल्ड कप, वही Valverde, एक्सप्लोसिव, एक्सप्लोसिव Valverde भाई वापस से आपको दिखा। जब ये फुल्ली फिट होता है, जब इसको प्रॉपर रेस्ट मिलता है, जब ये थका हुआ नहीं होता, इंजर्ड नहीं होता भाई, ऐसा लगता है he is everywhere on the pitch. ऐसा लगता है no one can stop him, nothing, कोई भी नहीं भाई, नथिंग कैन स्टॉप हिम। इस बंदे की टैकलिंग हर जगह, पिच पे हर जगह भाई, इसके गोल्स, इसके, इसके गोल्स में आपको दिखेगा, असिस्ट में दिखेगा आपको, लॉन्ग रेंज शॉट्स में आपको दिखेगा हर जगह, ऑफेंसिव प्ले, डिफेंसिव प्ले, इसका, इसके टैकलिंग। इसलिए मैं एक चीज पहले भी क्लियर कर दी थी भाई, for me one of the best नहीं, he is the best, he is the best box to box midfielder of next era, of this era, of this era भाई, जो ऑफिशियली शुरू हो चुका है कहीं ना कहीं फॉर Real madrid भाई। बहुत ही गलत लेवल का प्लेयर हाथ में लग गया भाई। Valverde और Bellingham जैसे दो प्लेयर्स और आगे vinicius, I hope Mbappe आ जाए, उसके आगे रॉड्रिगो, बहुत गलत है, नेक्स्ट लेवल प्लेयर्स हाथ में लग गए हैं भाई। ठीक है भाई, जो नेक्स्ट प्लेयर जो मुझे हाईलाइट करना, जो मैं हाईलाइट, जो मैं पॉइंट आउट करवाना चाहता हूँ, फर्स्ट हाफ का डिफेंस एंड सेकंड हाफ का डिफेंस गेम चेंजर कौन था फॉर यू, मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, क्या ऐसा चेंज आपको लगा, क्या अलाबा रूडिगर के आने की वजह से हम काफी ज्यादा सॉर्टेड हो गए, कंफर्टेबल हो गए, क्या एक था भाई for me Tchouameni, for me Tchouameni भाई, जब भी ये पिच, जैसे ये पिच पे आया था सेकंड हाफ पे with Tchouameni on the pitch, Real Madrid बहुत ज्यादा सिक्योर, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा कंफर्टेबल लग रही थी, बहुत ही ज्यादा भाई। With Tchouameni on the pitch our defence was completely different from first half. जमीन आसमान का फर्क आ गया था, बिलीव मी भाई, जमीन आसमान का फर्क आ गया था जब Tchouameni आया था। For me he is the game changer. इस बंदे ने चेंज कर दिया, क्या डिफेंस, डिफेंसिव जो स्ट्रक्चर है, जो सेटअप है, इस बंदे ने चेंज कर दिया विद हिज प्रेजेंस।
एक चीज बोलूंगा बस ऑन Tchouameni, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये player for us, for Real Madrid इस सीजन में भाई, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है Tchouameni, ठीक है भाई। नेक्स्ट प्लेयर जो मुझे हाईलाइट करना that is Fran Garcia. मुझे ज्यादा बात नहीं करनी है क्योंकि इतना देखने को नहीं मिला, एक आधा ही हाफ देखने को मिला, बट जो एक चीज जो मुझे हर एक Real Madrid फैन जो एक्सपेक्ट कर रहा फ्रान गार्सिया, वो चीज मुझे दिख गई। पैसा वसूल, चलो यहाँ तो इतना पैसा नहीं लगा, बट Bellingham में पूरा पैसा वसूल फॉर मी एटलीस्ट। जो मुझे चीजें देखनी थी दिख गई, और फ्रान गार्सिया में जो चीजें मुझे देखनी थी वो दिख गई। क्या वो एक चीज थी भाई, एक लाइन सॉलिड परफॉर्मेंस, एक, एक जो overlapping runs, overlapping runs support जिस तरह वो दे रहा था vinicius जूनियर को, एक्यूरेट जो उसके क्रॉस थे on point, overlapping on point, support on point, accurate crosses उसके ऑन पॉइंट भाई। और डिफेंसिवली ये चीज मैं जरूर हाईलाइट करूंगा भाई, डिफेंसिवली मुझे इस बंदे की पोजीशनिंग काफी बढ़िया लगी, जिस तरह ये अपने आप को पोजीशन कर रहा था डिफेंसिवली, आउट ऑफ जब पोजीशन थी Real Madrid, काफी तगड़ा पोजीशन, काफी तगड़ी पोजीशन में मतलब अवेयर था, उसकी पोजीशनिंग क्या है, बहुत ही ज्यादा फोकस था, बहुत ही सॉलिड था पोजीशनिंग वाइज, डिफेंसिव वाइज, ठीक है भाई। बात करते हैं टट्टी डिफेंस, सबसे मेन बात भाई, अगेन कुछ, कुछ भी मुझे नहीं लगा अभी तक एज सच कोई इंप्रूवमेंट हुई। अगर फर्स्ट हाफ को ध्यान में रखूं, मिलिटाओ और नाचो जब हमारे सेंटर बैक्स थे, without Tchouameni, without new system के हिसाब से भाई काफी मिस्टेक्स दिखी भाई। अगेन Real Madrid कंसीड कर रही है free headers just like last season set pieces में। फर्स्ट हाफ तो बिल्कुल ऐसा था कि भाई बिल्कुल हम जस्ट लाइक लास्ट सीजन कुछ भी डिफेंसिव मुझे स्ट्रक्चर या सेटअप में कुछ चेंज नहीं लगा, और फर्स्ट हाफ को देख के तो वही जस्ट लाइक लास्ट सीजन एक वही थॉट था, one of the worst, one of the worst in Europe. Carvajal आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, एक प्लेयर आएगा, एक पेसी प्लेयर आएगा, नाम भी बता चुका हूं, जैसे बाल्डे जैसा एक प्लेयर आता है, यहां पे रफेल लिया हुआ है, एक पेसी प्लेयर, एक तगड़ा प्लेयर। कार्वाहाल भाई, कार्वाहाल खत्म, इतने भाई यही, यही समझ आ रहा है, यही निकल रहा मेरे मुंह से और कुछ नहीं आ रहा भाई। एक out of word for Carvajal, और मैं डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूँ, एज फैक्टर है डेफिनेटली भाई। डिफेंसिवली एक चीज मैं, ये चीज मैं बोलने वाला हूँ, अगर एम्बाप्पे भी आता है जितना हम सोच रहे हैं, जितना हम सोच रहे हैं भाई, हम बहुत आगे जाने वाले हैं with Mbappe. We are not, हम नहीं जाने वाले as far as we think, उतना हम आगे नहीं जाने वाले विद this defence. चाहे एम्बाप्पे लाओ चाहे विनिश, भाई देखो ये तो वही बात हो जाएगी, आप दो तीन गोल खाओ और चार मारो, ठीक है। जो हम नेक्स्ट एरा टीम खड़ी कर रहे हैं उस हिसाब से जो नेक्स्ट चीजें हम एक्सपेक्ट भी कर रहे हैं एज अ फैन, वो उखाड़ना बहुत मुश्किल होगा विद दिस डिफेंस, बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा भाई। तो ये चीज़ें जल्दी सॉर्ट आउट करनी पड़ेगी। सबसे पहले डिफेंसिव स्ट्रक्चर और डिफेंसिव सेटअप, ये चीज़ें बहुत फर्स्ट हाफ के हिसाब से बहुत ही बेकार था, बट ठीक है यार, पहला मैच था, प्री सीजन होता ही इसलिए, इट्स कंप्लीटली नॉर्मल, कोई बड़ी बात नहीं है, बट डिफेंसिवली वाइज हम, अ, सफ़र करने वाले हैं, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है।
अगर मैं बात करूं भाई एक न्यू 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 जो सेटअप है, जो मिडफील्ड, डायमंड मिडफील्ड जो क्लियरली दिख रहा था, न्यू सिस्टम जो है क्लियरली दिख रहा था, प्लेयर्स अडाप्ट नहीं कर पाए हैं, प्लेयर्स अभी तक अडाप्ट नहीं कर पाए हैं, उस कंप्लीटली नॉर्मल भाई। प्री सीजन का जस्ट पहला मैच था, जितनी गलतियां करनी है करो, प्री सीजन होता ही इसलिए, जितनी गलतियां करनी है करो भाई। मतलब कार्लो के खुद के वर्ड्स हैं भाई, ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, प्लेयर्स अडाप्ट नहीं कर रहे हैं, यूज टू अभी और होना पड़ेगा न्यू सिस्टम के हिसाब से। मतलब जो चार मिडफील्डर्स मिडफील्ड, जो डायमंड मिडफील्ड थी, उस हिसाब से हमारे पास उतना ज़्यादा कंट्रोल नहीं था मिडफील्ड में। डेफिनेटली भाई अभी टाइम लगेगा इस मिडफील्ड को और अच्छे से अडाप्ट करने में। पोजिशनिंग वाइज जब हम आउट ऑफ पोजीशन थे, मिस्टेक्स हो रही थी, बहुत ही प्यार से खुल रहे थे, प्लेयर्स को समझ नहीं आता मेरी पोजीशन क्या, मतलब क्लियरली दिख रहा था, वो क्लैरिटी नहीं है अभी किसी भी प्लेयर में इस सिस्टम के हिसाब से। कंप्लीटली नॉर्मल है, अडाप्ट करने में टाइम लगता है किसी भी न्यू सिस्टम को। That's all for this video भाई, जो थी ये मुझे चीज़ें हाईलाइट करनी थी after this match. Vinicius number seven ने पहला गोल, मॉड्रिच का असिस्ट, क्रूज का वो मक्खन गेम प्ले, रॉड्रिगो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर था भाई इस मैच में। पता है भाई इन प्लेयर्स के बारे में पता है, बट आफ्टर दिस मैच ये ज़्यादा मुझे इंपॉर्टेंट लगा जो मुझे चीज़ें पॉइंट आउट करनी है। अब आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है भाई, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, एक नाम best player on the pitch पूरे मैच में आपके हिसाब से कौन लगा, and worst player on the pitch, सिर्फ एक एक नाम लेना, दोनों, दोनों उसमें सेक्शन में एक एक नाम लेना है, बेस्ट प्लेयर और worst player on the pitch एक एक नाम। That's all for this video. I'll see you very soon. Thank you.